Welcome friends, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म MPS motivators पर। Myself Mukesh Kumar Pandey. Well friends, आज के सेशन में हम लेकर के हाजिर हैं look on the board Hindi to English translation with a structure. आज के सेशन में हम देखेंगे हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस को अंग्रेजी में anuvad करते हुए उनके स्ट्रक्चर अर्थात उनके बनावट के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का, जिसमें तरह तरह के हिंदी सेंटेंसेस को अंग्रेजी में anuvad करते हुए देखेंगे। और आज का सेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है, विशेषकर क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्व तक। वैसे सभी स्टूडेंट्स जो इंग्लिश के translation मेथड में अपने आप को बहुत ही कमजोर पाते हैं या समझते हैं, उन सभी के लिए आज का सेशन हमारा रहेगा बहुत ही इंपॉर्टेंट। या फिर प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले वैसे सभी एप्लीकेंट्स के लिए भी है, जिनका अंग्रेजी में फिल इन दी ब्लैंक्स हो या फिर करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंसेस हो, वो सब कुछ आज के सेशन में रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे फर्स्ट स्ट्रक्चर में चलते हैं, देखते हैं कुछ हिंदी के सेंटेंसेस उनके स्ट्रक्चर के साथ। सो वेल फ्रेंड्स, फर्स्ट पॉइंट में देखेंगे तीन एग्जांपल्स दिए हुए हैं और इस तरह के सेंटेंसेस जो आपको मिलेंगे, राम जाता है ना, मोहन खाता है ना, सीता पढ़ाती है ना, मैं चलता हूं ना, इस तरह के सेंटेंसेस में देखेंगे अंत में क्वेश्चन मार्क्स लगे हुए हैं, प्रश्न सूचक चिन्ह अंत में दिए हुए हैं। सेंटेंस के अंत में न का भी प्रयोग लगा हुआ है। राम पढ़ाता है ना, सीता खाती है ना, मैं विद्यालय जाता हूं ना। इस तरह के सेंटेंसेस इंग्लिश ग्रामर में देखेंगे तो questiontag में मिलेगा। questiontag जिसमें हम किसी से प्रश्न नहीं पूछते हैं, बल्कि हम अपने कंफ्यूजन, हमारे पास जो भ्रम है, हमारे मन में जो कंफ्यूजन भरा हुआ है, उस पर हम दूसरों से जवाब चाहते हैं कि हमारा जो कंफ्यूजन है उसको यस या नो में करके हमारे कंफ्यूजन को दूर कर दीजिए। यानी यह एक प्रकार से डायरेक्ट प्रश्न नहीं हुआ। questiontag एक प्रकार से क्वेश्चन नहीं होता है, बल्कि क्वेश्चन का एक छोटा भाग होता है जिस पर हम दूसरों से उसकी रजामंदी चाहते हैं कि आप क्या सोचते हैं, आप क्या चाहते हैं, आप क्या जानते हैं, हमको बता दीजिए। हम उससे प्रश्न नहीं पूछते हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेज ये questiontag का ही है। आइए देखते हैं इनका स्ट्रक्चर यानी इनका बनावट। और ये जो भी सेंटेंसेज हैं ये सभी के सभी सिंपल प्रेजेंट टेंस के हैं।
तो ध्यान रखना होगा सिंपल प्रेजेंट टेंस के हैं, questiontag के हैं, तो इस तरह के सेंटेंसेस को जब हम बनाएंगे तो उसका स्ट्रक्चर देखते हैं। ये जो बनावट है जिसमें हम सिंपल प्रेजेंट का यहाँ तक लिखे हुए हैं, subject V one V five plus subject, यहाँ तक हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस का हो गया। और ये लास्ट में कॉमा दे करके don't, doesn't, subject, question mark. इसमें ध्यान देना होगा कि अगर सेंटेंसेस अफर्मेटिव है तो questiontag निगेटिव होता है, अगर सेंटेंस निगेटिव है तो questiontag अफर्मेटिव होता है। लेकिन यहाँ पर हमने तीनों सेंटेंसेस को अफर्मेटिव में ही लिखा है। राम पढ़ाता है ना, अफर्मेटिव है। अगर इसको निगेटिव करते तो राम पढ़ाता नहीं है ना, मैं नहीं जाता हूं ना, मैं नहीं खाता हूं ना, इस तरह के निगेटिव होता है। तो जब निगेटिव होगा तो वहां से don't not हट जाएगा, डजंट के साथ नॉट हट जाएगा। आइए देखते हैं इसका एग्जाम्पल्स। राम पढ़ाता है ना, राम टीचेज, कॉमा रहेगा, doesn't he. So this is the complete sentence. हमारा सेंटेंस यहां तक चलेगा। राम टीचेज, कॉमा देकर डजंट ही, यानी पूरा का पूरा सेंटेंस हुआ राम पढ़ाता है ना। तो अगर इसको अंग्रेजी में कहेंगे तो राम टीचेज डजंट ही, राम के बदले ही का प्रयोग किए हैं। लेकिन अगर इंग्लिश में चलते, इंग्लिश ग्रामर में चलते और सिर्फ आपसे कोई कहता कि questiontag बनाइए, राम टीचेज, questiontag क्या होगा तो होता डजंट ही। लेकिन translation मेथड में चलेंगे तो दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, राम पढ़ाता है ना, राम टीचेज डजंट ही, इस प्रकार से कंप्लीट सेंटेंस होगा। सेकंड, सीता खाना बनाती है ना, Sita cooks food doesn't she. Third, मैं विद्यालय जाता हूं ना, I go to school don't I. So friends, ये questiontag का translation मेथड है और translation मेथड में आप देखेंगे तो दोनों पार्ट्स एक साथ जुड़ करके ट्रांसलेट करते हैं। अगर इंग्लिश में चलेंगे, इंग्लिश ग्रामर में, और इंग्लिश टू इंग्लिश अगर हम करेंगे, I go to school, Sita goes to school, इसका questiontag क्या होगा तो वो डजंट या do not करके चलेंगे। लेकिन अगर translation बनाते हैं तो उसमें दोनों पार्ट को जोड़ देते हैं, राम पढ़ाता है ना, राम टीचेज डजंट ही, सीता खाना बनाती है ना, Sita cooks food doesn't she, इस तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे तो सिंपल प्रेजेंट टेंस का questiontag का यह सेंटेंस आपका कंप्लीट हो गया। सो वेल फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं सिंपल पास्ट टेंस। अब सिंपल पास्ट टेंस का भी देखते हैं translation, इसी मेथड पर questiontag पर ही उसका भी देखेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। चलते हैं सिंपल पास्ट का दिखाते हैं translation मेथड जो questiontag पर आता है। So well friends, look on the board.
सिंपल पास्ट टेंस का ये एग्जांपल्स हैं जो questiontag चैप्टर से आता है। Now look the sentences. Sita Patna गई न, तुम आम खाए न, मैं पढ़ाया न, हम लोग क्रिकेट खेले न, या हम लोग क्रिकेट खेले थे ना, इस तरह से भी बोल सकते हैं। तो ये सिंपल पास्ट का है, questiontag है, translation मेथड का यह questiontag से लिया गया है। आइए देखते हैं इसका स्ट्रक्चर, बनावट। So friend, this is the structure. Subject plus V two object, ये तो सिंपल पास्ट का हो गया। Subject V two object simple past and didn't plus subject, ये questiontag का वह पुछरी है जिसको जोड़ दिए। अब हमारा सेंटेंस इस प्रकार से बनेगा। सीता पटना गई ना, Sita went to Patna, didn't she. Second, तुम आम खाए ना, you ate a mango, didn't you. मैं पढ़ाया ना, I taught, didn't I. So well friends, simple past tense का यह questiontag जिसको translation मेथड में आपके सामने रखा गया, इसका एक चैप्टर हम आगे लेंगे जिसमें हम इंग्लिश टू इंग्लिश चलेंगे questiontag बनाने के लिए। How to make questiontag of different types of tenses. जैसे questiontag basically simple present का बनाते हैं, सिंपल पास्ट का बनाते हैं, सिंपल फ्यूचर का बनाते हैं, एंड इंपेरेटिव सेंटेंस का questiontag बनता है इंग्लिश टू इंग्लिश में। तो इंग्लिश टू इंग्लिश का कभी questiontag का हमारा चैप्टर आगे आने वाले समय में लिया जाएगा। आज का ये translation मेथड था questiontag का, जिसमें हम simple present and simple past, ये दो इंपॉर्टेंट हैं। सिंपल फ्यूचर का यूजेज कम किया जाता है, उसका भी बनता है, लेकिन simple present and simple past का translation मेथड का यूजेज ज्यादा किया जाता है। तो आप इस पर फोकस करें और ये दोनों स्ट्रक्चर पर अपने घर पर बैठकर प्रैक्टिस करें। लगभग 50 सेंटेंसेज पर स्ट्रक्चर, कम से कम 50 सेंटेंस तो जरूर बनाएं पर स्ट्रक्चर, तब जाकर आपका इस पर कमांड होगा। तो इस तरह के और भी हिंदी टू इंग्लिश या इंग्लिश टू हिंदी का translation जारी रहेगा हमारे mpsmotivators के माध्यम से। जुड़िए हमारे चैनल mpsmotivators के साथ। घर पर बैठे अपनी एकेडमिक एग्जाम अथवा अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करें। आज का वीडियो अच्छा लगे निश्चित रूप से इसको देखिए, ग्रुप्स पे शेयर कीजिए, पॉजिटिव कमेंट्स कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और न्यू टॉपिक्स के साथ। Thank you, thank you very much.